हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS Law Classes में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के most important MCQ question part third. इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को अपलोड कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो की लिंक जरूर शेयर करें, जिससे वो भी इसका लाभ उठा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 51। Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा में अधीनस्थ उप निरीक्षक के कर्तव्य दिए गए हैं? ऑप्शन ए पैरा इक्यावन में, ऑप्शन बी पैरा पचास में, ऑप्शन सी पैरा उनचास में, ऑप्शन डी पैरा अड़तालीस में। तो इसका सही उत्तर क्या है आप बताइए, अगर आपको पता है तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पैरा इक्यावन में, यानी कि जो उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के पैरा इक्यावन में अधीनस्थ उप निरीक्षक के कर्तव्य दिए गए हैं। Next question, question number 52, police थाने के द्वितीय अधिकारी उप निरीक्षक के क्या कर्तव्य हैं? ऑप्शन ए प्रातः परेड को समवेत करना, ऑप्शन बी भार साधक अधिकारी के निर्देश के अनुसार अधीनस्थों को कर्तव्य पर लगाना, उन्हें अनुदेश देना और यह देखना कि उनके द्वारा समुचित रूप से पालन किया जाता है। ऑप्शन सी थानों के संलग्न पुलिस को व्यायाम कराना, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए आप। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 53, उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के किस पैरा के अनुसार थाने का भार साधक अधिकारी एक उपनिरीक्षक होता है? ऑप्शन ए पैरा बयालीस, ऑप्शन बी पैरा तैंतालीस, ऑप्शन सी पैरा चौवालीस, ऑप्शन डी पैरा पैंतालीस। तो बताइए किस पैरा में कहा गया है ऐसा कि थाने का भार साधक अधिकारी एक उपनिरीक्षक होता है, किस पैरा के अनुसार बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी पैरा तैंतालीस, यानी जो यूपी रेगुलेशन के पैरा तैंतालीस के अनुसार थाने का भार साधक अधिकारी एक उपनिरीक्षक होता है। Next question, question number 54, थाने का प्रधान लेखक, प्रधान कांस्टेबल, पुलिस थाने का कार्यालय, लिपिक, रिकॉर्ड कीपर और लेखपाल होता है, यह किस पैरा में दिया गया है? ऑप्शन ए पैरा तिरपन, ऑप्शन बी पैरा चौवन, ऑप्शन सी पैरा पचपन, ऑप्शन डी पैरा अट्ठावन। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा।
क्वेश्चन नहीं समझ आया तो दोबारा पढ़िए कि थाने का प्रधान लेखक, प्रधान कांस्टेबल, पुलिस थाने का कार्यालय लिपिक, रिकॉर्ड कीपर और लेखपाल होता है। यह किस पैरा में दिया गया है? ऑप्शन हमने आपको बता दिए, तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पैरा पचपन। Next question, question number 55, Uttar Pradesh regulation के किस पैरा में दिया गया है कि थाने के संलग्न पढ़े लिखे अन्य पुलिस अधिकारी थाना लेखक को उसके कर्तव्यों के पालन में ऐसी सहायता देंगे जैसी भार साधक अधिकारी निर्देशित करे? ऑप्शन ए पैरा छप्पन, ऑप्शन बी पैरा सत्तावन, ऑप्शन सी पैरा अट्ठावन, ऑप्शन डी पैरा उनसठ। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? किस पैरा में दिया गया है कि थाने के संलग्न पढ़े लिखे अन्य पुलिस अधिकारी थाना लेखक को उसके कर्तव्यों के पालन में ऐसी सहायता देंगे जैसी भार साधक अधिकारी निर्देशित करे। बताइए कौन सा पैरा है ये? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पैरा छप्पन। क्वेश्चन नंबर 56, उत्तर प्रदेश रेगुलेशन के अंतर्गत कांस्टेबल के संबंध में किस पैरा में बताया गया है? ऑप्शन ए पैरा इकसठ से चौंसठ, ऑप्शन बी पैरा उनासी से एक सौ तीन, पैरा ऑप्शन सी पैरा एक सौ उनतीस से एक सौ छियालीस, ऑप्शन डी पैरा पच्चीस से उनतालीस। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के अंतर्गत कांस्टेबल के संबंध में किस पैरा में बताया गया है? किस पैरा में बताया है बताइए आप हमें। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पैरा एक, पैरा इकसठ से चौंसठ, यानी जो पैरा एक से पैरा एक सौ इकसठ से चौंसठ है उसमें कांस्टेबल के संबंध में बताया गया है। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। Next question, question number 57, हर थाने पर रात और दिन में एक, एक संतरी रहेगा, उसका कर्तव्य हवालात में बंदियों, तिजोरी, मालखाने और थाने की सभी संपत्तियों की रक्षा करना होगा। यह किस पैरा में दिया गया है? ऑप्शन ए पैरा इकसठ, ऑप्शन बी पैरा बासठ, ऑप्शन सी पैरा तिरसठ, ऑप्शन डी पैरा चौंसठ। तो बताइए किस पैरा में दिया गया है ऐसा? अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पैरा बासठ। Question number 58, Uttar Pradesh police regulation के पैरा बासठ के अनुसार संतरी के कर्तव्यों की अवधि होगी। ऑप्शन ए पाँच घंटे, ऑप्शन बी चार घंटे, ऑप्शन सी तीन घंटे, ऑप्शन डी दो घंटे। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी कि जो उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के पैरा बासठ के अनुसार, यानी जो हमने पिछला ऊपर क्वेश्चन जो पढ़ा है उसमें क्या करता है वो थाने की सभी संपत्तियों की रक्षा करना होगा, उसका ये कर्तव्य होगा। ठीक है, तो जो संतरी के कर्तव्य की जो अवधि होगी वो कितनी होगी? हमने आपको ऑप्शन दे दिए हैं पाँच घंटे, चार घंटे, तीन घंटे या दो घंटे। तो इसमें से एक ऑप्शन सही है, अगर आपको पता है तो आप हमें बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी तीन घंटे। Question number 59, Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा में दिया गया है कि राज्यपाल को साइकिल अर्दली के रूप में पुलिस अधीक्षक लखनऊ द्वारा सशस्त्र पुलिस के छह कांस्टेबल प्रदाय किए जाते हैं? ऑप्शन ए पैरा इकहत्तर में, ऑप्शन बी पैरा बहत्तर में, ऑप्शन सी पैरा तिहत्तर में, ऑप्शन डी पैरा चौहत्तर में। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी पैरा बहत्तर में। Next question, question number sixty, Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा के अनुसार सशस्त्र पुलिस को रिजर्व पुलिस प्रत्येक जिले में बनाई रखी जाती है, उसकी शक्ति हर जिले के लिए नियत की जाती है? ऑप्शन ए पैरा सत्रह, सॉरी पैरा सत्तर, ऑप्शन बी पैरा इकहत्तर, ऑप्शन सी पैरा बहत्तर, ऑप्शन डी पैरा चौहत्तर। तो किस पैरा के अनुसार सशस्त्र पुलिस को रिजर्व पुलिस प्रत्येक जिले में बनाई रखी जाती है, उसकी शक्ति हर जिले के लिए नियत की जाती है? बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी पैरा चौहत्तर। क्वेश्चन नंबर 61, ग्राम चौकीदार एक ग्राम सेवक होता है जिसका मुख्य कर्तव्य अपने प्रभार के गांवों को देखना और रक्षा करना है। यह किस पैरा में दिया गया है? ऑप्शन ए पैरा नवासी यानी 89, ऑप्शन बी पैरा नब्बे, ऑप्शन सी पैरा इक्यानवे, ऑप्शन डी पैरा बानवे। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए आप हमें। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पैरा नवासी यानी 89। Next question, question number 62, Uttar Pradesh police regulation के अंतर्गत अध्याय 10 संबंधित है किससे? ऑप्शन ए प्रशिक्षण से, ऑप्शन बी आंतरिक प्रशासन से, ऑप्शन सी थाने में की गई रिपोर्ट से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए अध्याय 10 किससे संबंधित है? अगर आपने Uttar Pradesh police regulation act को पढ़ लिया है तो आप इसका उत्तर आसानी से दे सकते हैं।
तो अध्याय 10 किससे संबंधित है बताइए जल्दी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, थानों में की गई रिपोर्ट से। ठीक है, यानी जो अध्याय 10 है वो थाने में की गई रिपोर्ट से संबंधित है। Next question, question number 63, Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा में दिया गया है कि यह आवश्यक है कि रजिस्टरों और डायरियों में सभी रिपोर्ट और जांचें स्पष्ट और सुवाच्य लिखी जानी चाहिए? ऑप्शन ए पैरा सत्तानवे, ऑप्शन बी पैरा अट्ठानवे, ऑप्शन सी पैरा निन्यानवे, ऑप्शन सी पैरा सौ। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी पैरा अट्ठानवे। Next question, question number 64, Uttar Pradesh police regulation का अध्याय 11 संबंधित है किससे? ऑप्शन ए अनुसंधान से, ऑप्शन बी ग्राम पुलिस से, ऑप्शन सी फरार अपराधी से, ऑप्शन डी भारतीय राज्य से। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा आप बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अनुसंधान से। Next question, question number 65, Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा में सवार पुलिस के कर्तव्य दिए गए हैं? ऑप्शन ए पैरा इक्यासी में, पैरा बयासी में, ऑप्शन सी पैरा अस्सी में, ऑप्शन सी पैरा उनासी में, यानी 79। तो कौन सा ऑप्शन सही है आप हमें बताइए। सवार पुलिस के कर्तव्य दिए गए हैं किस पैरा के अंतर्गत? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी पैरा उनासी यानी 79 में। Next question, question number 66, मालखाना मोहरीर का यह कर्तव्य होगा कि वह दिन के दौरान अपेक्षित संपत्ति न्यायालय से संलग्न पुलिस को सौंप दे और वापस प्राप्त करे। यह किस पैरा में दिया गया है? ऑप्शन ए पैरा एक सौ छियासठ में, ऑप्शन बी पैरा एक सौ सड़सठ में, ऑप्शन सी पैरा एक सौ अड़सठ में, ऑप्शन डी पैरा एक सौ उनहत्तर में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी पैरा एक सौ सड़सठ में, यानी para 167। Question number 67, Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा में गोजातीय पशुओं की चोरी के संबंध में बताया गया है? ऑप्शन ए पैरा 190 से एक सौ पचानवे, पैरा एक सौ उनासी से एक सौ पिचासी, यानी ऑप्शन बी हमारा हो गया पैरा एक सौ उनासी से एक सौ पिचासी। ऑप्शन सी क्या कहता है? ऑप्शन सी कह रहा है पैरा एक सौ छियासी से एक सौ नवासी, ऑप्शन डी पैरा 140। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किस पैरा में गोजातीय पशुओं के चोरी के संबंध में बताया गया है। हमने आपको ऑप्शन बता दिए, आप हमें उत्तर बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी पैरा एक सौ उनासी से एक सौ पिचासी। ठीक है, next question, question number 68। कोई व्यक्ति जिसकी उपसंजाति के लिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 82 के अधीन उद्घोषणा जारी की गई हो, अध्याय 19 के आशयों के लिए फरार अपराधी होगा, यह किस पैरा में कहा गया है? ऑप्शन ए पैरा 215, ऑप्शन बी पैरा 217, ऑप्शन सी पैरा 216, ऑप्शन डी पैरा 225। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी पैरा 216। Question number 69, Uttar Pradesh police regulation का पैरा 100 संबंधित है, यानी 100। ऑप्शन ए दौरा के दौरान अपराध की सूचना से, ऑप्शन बी प्रथम सूचना रिपोर्ट को डायरी में लिखना से, ऑप्शन सी सवार पुलिस का प्रशिक्षण से, ऑप्शन डी सशस्त्र पुलिस से। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए दौरा के दौरान उप अपराध की सूचना से पैरा 100 संबंधित है। ठीक है, next question, question number 70, Uttar Pradesh police regulation के अंतर्गत मृत्युकालिक कथन लिखने का कर्तव्य दिया गया है। ऑप्शन ए पैरा 112, ऑप्शन बी पैरा 115, ऑप्शन सी पैरा 114, ऑप्शन डी पैरा 113। तो डी डी लिखने का कर्तव्य दिया गया है, बताइए किस पैरा के अंतर्गत? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पैरा 115 के अंतर्गत। ठीक है, यानी जो उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के अंतर्गत मृत्युकालिक कथन लिखने का जो कर्तव्य दिया गया है वो एक पैरा 115 के अंतर्गत दिया गया है। Next question, question number 71, Uttar Pradesh police regulation के किस पैरा के अनुसार अन्वेषणकर्ता को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वह संदिग्ध व्यक्तियों को सीआरपीसी की धारा 41 के अंतर्गत गिरफ्तार करे? ऑप्शन ए पैरा 114, ऑप्शन बी पैरा 113, ऑप्शन सी पैरा 112, ऑप्शन डी पैरा 110। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा?
क्वेश्चन आप बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के किस पैरा के अनुसार अन्वेषणकर्ता को, यानी जो अन्वेषण कर रहा है वो, को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वह संदिग्ध व्यक्ति को, यानी जिस पर शक है उसको, सीआरपीसी की धारा इकतालीस के अंतर्गत गिरफ्तार करे। तो किस पैरा के अनुसार गिरफ्तार कर सकता है वो? इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए जल्दी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, पैरा 110 के अनुसार, यानी कि पैरा 110 के अनुसार अन्वेषणकर्ता को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वह संदिग्ध व्यक्ति को सीआरपीसी की धारा इकतालीस के अंतर्गत गिरफ्तार करे। ठीक है, तो इस तरीके से हमने उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के टोटल 71 क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आ रही होगी। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी जो हमने वीडियो अपलोड कर दी हैं उनका अच्छे से रिवीजन कर सकें। और आप भी इससे पहले हमने जितनी वीडियो अपलोड कर दी हैं उनका अच्छे से रिवीजन करते रहें। और एग्ज़ाम की डेट पहले आ चुकी थी, अब जो है एडमिट कार्ड भी इश्यू हो चुके हैं, सबको अपने अपने सेंटर पता चल चुके हैं। तो आप अपनी अच्छे से तैयारी कीजिए बिना टाइम गवाए। ठीक है, thank you so much.